एमपी में चुनावी घमासान चरम पर है और ऐसे में कांग्रेस ने इंदौर की विधानसभा एक से चौंकाने वाला नाम मैदान में उतारा है। पार्टी ने यहां से प्रीति अग्निहोत्री को टिकट दिया है और अब वे महिला शक्ति के आधार पर जनसंपर्क में जुट गई हैं। देखिए एमपी न्यूज की ये रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश की चुनावी राजनीति में ऐसा कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी लगातार जहां एक और युवाओं को मौका दे रही है, तो वहीं दूसरी तरफ अब महिलाओं के लिए भी कांग्रेस पार्टी ने टिकटों में एक बड़ा फैसला लिया है। जी हां, इंदौर की नंबर वन विधानसभा की बात करें तो यहां से कांग्रेस की प्रत्याशी बनाई गई हैं श्रीमती प्रीति अग्निहोत्री जी, जो कि गोलू अग्निहोत्री जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं उनकी धर्मपत्नी हैं और साथ ही साथ 10 सालों से पार्षद हैं और सबसे ज़्यादा मतों से जीतने का रिकॉर्ड भी प्रीति अग्निहोत्री जी के नाम पर है। ऐसे में किस तरह से वो इस चुनौती को देखती हैं और क्या वाकई में विधानसभा चुनाव 2018 में एक महिला को नेतृत्व करने का जो मौका कांग्रेस पार्टी ने दिया है उस पर लेकर उनकी क्या सोच है, सीधे उनसे मुखातिब होते हैं, बात करते हैं। फिलहाल वो हमारे साथ एक्सक्लूसिव मौजूद हैं। सबसे पहले प्रीति जी, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। एक महिला को मौका दिया है कांग्रेस पार्टी ने, तमाम जो चेहरे थे पुराने उनको दरकिनार किया है, किस तरह से आप इस फैसले को लेती हैं और क्षेत्र की जनता के लिए क्या आपने सपने संजोए हैं?
सबसे पहले तो मैं हमारे क्षेत्र के रहवासियों को, पूरे इंदौर शहर को दिवाली की शुभकामनाएं देती हूँ और धन्यवाद देती हूँ हमारी कांग्रेस पार्टी को, जिन्होंने मुझे महिला के रूप में चुना है। अगर उन्होंने चुना है तो मैं महिलाओं के लिए विशेष तौर पर काम करूँगी। जो महिलाएं इतनी मतलब हमारे क्षेत्र क्रमांक एक में इंदौर शहर में महिलाएं सबसे ज़्यादा असुरक्षित है, उन लोगों का सड़क पर निकलना मुश्किल हो गया है। जो रोज़गार के लिए महिलाएं परेशान होती हैं, हम लोगों ने काफ़ी सारी योजनाएं बनाई हैं उनके लिए। सबसे पहले तो हम लोगों ने लेडीज़ विंग का गठन, हम लोगों ने सोचा है कि हम लोग लेडीज़ विंग बनाएंगे जो अलग-अलग वार्ड में काम करेंगी। हमारी पूरी महिलाओं की टीम होगी, हम लोग घर-घर जाके उन लोगों की समस्याओं को सुनेंगे और उनका निराकरण करेंगे। टोल फ्री नंबर जारी करने का हम लोगों ने योजना बनाने का सोचा है। वो पब्लिक अगर कॉल करती है तो हमारी टीम मेंबर्स घर जाकर उनकी समस्याएं सुनेंगे और उनकी समस्याओं का हम लोग निराकरण करेंगे। आए दिन जो महिलाओं के साथ बलात्कार, बल्कि महिलाओं को आप छोड़िए, देखिए आप छोटी-छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहा है, उसके लिए तो सरकार को सबसे ज़्यादा योजनाएं बनानी चाहिए और अपराधियों को सज़ा देनी चाहिए। लेकिन इनकी सरकार होने के बावजूद इसके कोई आज तक कड़े नियम, अपराधी खुलेआम घूम रहे हैं, लेकिन कोई उनके लिए एक्शन नहीं लिया जाता है। तो मैं एक महिला हूँ, महिला होने के नाते मैं महिलाओं के दुख को बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ और उनके लिए सबसे ज़्यादा काम करने की मेरी इच्छा है। और मैं इंदौर की बहू हूँ, इंदौर की बेटी हूँ, तो मैं इंदौर की जनता से यही चाहती हूँ कि वो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा अपना आशीर्वाद प्रदान करें। हम महापौर हैं, एक लेडी है, सांसद लेडी है, लेकिन उन्होंने महिलाओं के लिए आज तक तो कुछ नहीं किया। मुझे राजनीति से कोई मतलब नहीं है, मैं सिर्फ हमारा, मैं और मेरा परिवार हमेशा लोगों की सेवा के लिए तत्पर रहा है। हम लोग महिलाओं के लिए विशेष तौर पर ये सारे काम करेंगे, जो मुझसे बन पड़ेगा मैं महिलाओं के लिए ज़रूर करूँगी।
बिल्कुल ठीक बात है। हमारे साथ विशाल गोलू अग्निहोत्री जी भी मौजूद हैं। विशाल जी, क्या कहना चाहेंगे? कांग्रेस पार्टी पहले आपको मौका देने वाली थी, लेकिन चूंकि महिलाओं को मौका देना था इसलिए धर्मपत्नी का आपकी चयन किया गया। किस तरह से इस चुनौती को देखते हैं और कितनी मेहनत आप भी करेंगे, क्योंकि 24 घंटे सातों दिन लगना पड़ेगा?
सर्वप्रथम तो मैं आपके माध्यम से शहरवासियों को, समस्त प्रदेशवासियों को दिवाली की शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। और साथ ही साथ हमारी नेता आदरणीय सोनिया गांधी जी ने जो महिलाओं पे विश्वास जताया था, 33% महिला आरक्षण की बात की थी, उसी आदेश का पालन या उसी निर्देश को हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय राहुल गांधी जी ने आगे बढ़ाते हुए मुझे नहीं मेरी पत्नी को इस बार अवसर दिया है, क्योंकि वो खुद विगत 10 वर्षों से क्षेत्र क्रमांक 1 के वार्ड क्रमांक 1 से पार्षद है, करोड़ों रुपए के विकास कार्य उसने करे हैं। और अगर संगठन ने मुझे कहा है कि हम आपको नहीं, हम आपकी पत्नी को चुनाव लड़ाना चाहते हैं, मैंने शहर से उसको स्वीकारा और उस चुनौती को लेकर के आज आपके लिए इस मैदान में उतरा हूँ। साथ ही साथ एक नंबर में भी विगत 15 वर्षों से भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, ये एक कोई ऐसी बड़ी योजना हमारे को हमारी विधानसभा में बना दे, सांसद इनकी, विधायक इनकी, मेयर इनकी, पार्षद इनके, उसके बाद कोई ऐसी बड़ी योजना ये नहीं ला पाए। और महिलाओं के लिए जो काम करने वाली बात आई है, तो जैसा कि अभी बताया मेरी धर्मपत्नी ने आपको कि वो महिलाओं के लिए काम करेगी, साथ ही साथ में पूरे क्षेत्र में जो अवैध कॉलोनियाँ हैं, जिस तरह से गुंडागर्दी बढ़ रही, जिस तरह से अवैध कारोबार सबसे ज़्यादा एक नंबर में हो रहे हैं, उन पर रोक लगाने के लिए पूरी ताकत से हम लोग मिलजुल कर काम करेंगे।
प्रीति जी, आप इंदौर के नंबर 1 वार्ड से पार्षद भी हैं, कितनी चुनौती आपको यहाँ पर नजर आई, विकास का कैसे आपने काम किया, और अगर आपको जनता मौका देती है, आपको विधायक चुनती है, तो वो कौन से ऐसे बड़े 5 काम होंगे जो कि आपको लगता है कि आप 5 सालों में करके इंदौर की जनता को एक तोहफा देंगे?
विगत 9 वर्षों में हम लोगों ने हमारे वार्ड में करोड़ों रुपए के काम करवाए हैं, इसलिए हमारी जनता हमसे बहुत खुश है। और काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है जो हमारे वार्ड में है, अवैध कॉलोनी क्षेत्र में है, अवैध कॉलोनी है, पानी की सबसे बड़ा मुद्दा पानी है, कहीं भी पानी नहीं, नर्मदा लाइनें डाली तो गई है लेकिन उनमें पानी नहीं आता, कहीं आता भी है तो बहुत गंदा, मतलब आप ये सोचिए कि लोगों को पानी खरीदना तक पड़ रहा है। सड़कें कहीं नहीं है, स्ट्रीट लाइट लाइट्स के कोई ठिकाने नहीं है, गुंडागिर्दी इतनी क्षेत्र में बढ़ चुकी है, जैसा कि अभी मैंने आपने आपको महिलाओं के लिए बताया, उस तरीके से काफ़ी सारी चुनौतियाँ हैं जो हम लोग मिलके सॉल्व करेंगे।
विशाल जी, क्या कहना चाहेंगे, अब आप जो है जनसंपर्क में जुटने वाले हैं, रात दिन एक करने वाले हैं, कितना मुश्किल कितना आसान ये चुनावी सफ़र, क्योंकि 20 दिन का वक्त अब आपके पास है और कांग्रेस पार्टी का पंजा भी अब आपके पाले में।
बहुत कम समय है, लेकिन मुझे ऐसा विश्वास है मैं और मेरा परिवार और कांग्रेस परिवार, साथ ही साथ संजय शुक्ला मेरे बड़े भाई, चाहे कमलेश खंडेलवाल हो, सभी लोग मिलजुल कर इस चुनाव को लड़ेंगे और इस।